नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक हेल्थ वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले लिपिड प्रोफाइल ब्लड टेस्ट के बारे में। लिपिड प्रोफाइल टेस्ट क्या है, जिसको हम लिपिड पैनल टेस्ट भी बोलते हैं। लिपिड प्रोफाइल टेस्ट में कौन कौन सी टेस्ट आते हैं, उस सारे जो टेस्ट होते हैं उसका पैरामीटर्स क्या है, उसका नॉर्मल वैल्यूज़ क्या है, और अगर लिपिड प्रोफाइल टेस्ट का जो एबनॉर्मल वैल्यू है उसको क्या इंडिकेट करता है, ये सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं लिपिड प्रोफाइल टेस्ट। और इसमें पहला जो कंपोनेंट है वो है टोटल कोलेस्टेरॉल। टोटल कोलेस्ट्रॉल मतलब ब्लड में कितना कोलेस्ट्रॉल मौजूद है उसको टेस्ट करते हैं, दैट इज टोटल कोलेस्ट्रॉल। क्या चीज़ है ये? देखो, कोलेस्टेरॉल एक फैट कंपोनेंट होता है जो ब्लड में मौजूद होता है, ब्लड में नॉर्मली वो प्रेजेंट होता है। लोगों को पूछा जाता है आपको क्या हुआ है, लोग बोलते हैं कोलेस्ट्रॉल हुआ है। ऐसा चीज़ कुछ नहीं होता जिसको कोलेस्टेरॉल हुआ है। हाँ, कोलेस्टेरॉल ज़्यादा मात्रा में ब्लड में हो सकता है, कोलेस्ट्रॉल कम मात्रा में ब्लड में हो सकता है। ज़रूरत से ज़्यादा हो तो ख़राब है, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जो हमारे कोशिका की जो मेम्ब्रेन है उसमें पाए जाते हैं। तो यहाँ पे अगर ब्लड में कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा आ गया ज़रूरत से तो वहाँ पे दिक्कतें आ सकती हैं। क्यों कोलेस्ट्रॉल और टोटल कोलेस्ट्रॉल चेक किया जाता है? क्योंकि कोलेस्ट्रॉल लेवल ब्लड में कितना है इससे पता चलता है कि कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ होने की चांसेस, मतलब हार्ट रिलेटेड कोई भी डिजीज़ हमारे होने के चांसेस, हृदय रोग जो होता है हार्ट रिलेटेड डिजीज़ होने के चांसेस कितना है, इसके बारे में हमें जानकारी मिलता है, इसलिए हम इसको चेक करते हैं। हाउ इज इट डन, कैसे टोटल कोलेस्ट्रॉल को चेक किया जाता है? सिंपल सी ब्लड टेस्ट है, आपकी बॉडी से आर्म जो हाथ है वहीं से ब्लड सैंपल लिया जाता है और चेक किया जाता है टोटल कोलेस्ट्रॉल कितना है। Normal range less than 200 milligram per decilitre, ये normal range होना चाहिए। 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर उससे कम होना चाहिए, ये टोटल कोलेस्ट्रॉल का लेवल। एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर की बात करें तो हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है increase risk of cardiovascular disease, मतलब अगर किसी की कोलेस्ट्रॉल लेवल हद से ज़्यादा हो, 200 जो अमाउंट है वैल्यू हमने देखा उससे ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, तो वहाँ पे उन सारे पेशेंट्स में चांसेस है कि फ्यूचर में हार्ट रिलेटेड बीमारी ज़्यादा हो। ठीक है, उसमें दिल का दौरा पड़ना से लेकर अलग अलग जो बीमारी, क्योंकि कोलेस्टेरॉल अगर ब्लड में ज़्यादा है ना तो कोलेस्टेरॉल हमारे ब्लड वेसल में जाके उसके दीवार में डिपॉजिट बनाता है, और डिपॉजिट बनने के कारण अगर ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो तो उस डिपॉजिट के कारण क्लॉट फॉर्म होता है, तो ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है तो नसें फट जाएंगे और उससे जो होगा स्ट्रोक या फिर ये सारी बीमारी। फिर बात करते हैं second component LDL, low density lipoprotein और एलडीएल कोलेस्टेरॉल। देखो एलडीएल कोलेस्टेरॉल क्या है, कोलेस्ट्रॉल के दो वैरायटी है, एक तो है लो डेंसिटी, एक है हाई डेंसिटी। ये लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन है, इसको बैड कोलेस्ट्रॉल के नाम से हम जानते हैं, क्योंकि लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन अगर ज़्यादा मात्रा में ब्लड में पाए जाते हैं तो हार्ट डिजीज़ के चांस और भी बढ़ जाते हैं, और हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन अच्छा है। इसको क्यों परफॉर्म किया जाता है? क्योंकि एलडीएल लेवल ब्लड में कितना है इससे हमें पता चलता है कि ब्लड वेसल के अंदर प्लाक फॉर्म होगा या नहीं।
प्लाक का मतलब होता है ये कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट बनता है कहाँ पे, ब्लड वेसल। अब सोच लो कि हार्ट एक पंपिंग डिवाइस है और उस पंप के साथ जो ब्लड वेसल है वो पाइपलाइन है जिसके ज़रिए ब्लड जो कि पानी की तरह यहाँ पे बॉडी में हर जगह बह रहा है। और यहाँ पे ये जो ब्लड वेसल है इसके दीवार पे जब भी कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट बनता है तो उसको हम कोलेस्ट्रॉल प्लाक बोलेंगे। और डिपॉजिट किस चीज़ से बनता है, एलडीएल, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन से बनता है, राइट। तो वहाँ पे अगर आर्टरी के दीवार में ये प्लाक बनेगा तो उसमें फट जाने की चांस बढ़ जाएगा, स्ट्रोक ज़्यादा होगा। तो ये LDL cholesterol कैसे चेक किया जाता है, सिंपल ब्लड टेस्ट। अब बात करते हैं नॉर्मल वैल्यू की, तो LDL cholesterol की normal range less than 100 milligram per decilitre, 100 milligram per decilitre उससे कम होना चाहिए। Abnormal value indicator high level of LDL, अगर एलडीएल और लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल का मात्रा हाई ज़्यादा हो तो आपके शरीर में कार्डियोवास्कुलर डिजीज की चांसेस बढ़ जाएंगे जनाब। तो अब बात करें तीसरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर जो है एचडीएल, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन और HDL cholesterol. मैंने कहा कि HDL cholesterol को अच्छा कोलेस्ट्रॉल भी कहा जाता है, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन को गुड कोलेस्ट्रॉल माना जाता है, क्योंकि हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन अगर ज़्यादा है तो वो लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन का जो ख़राब साइड है उसको मास्क करता है, उसके साथ फाइट करेगा। तो देखो दो, दो बंदे हैं, एलडीएल एचडीएल, एचडीएल ज़्यादा है तो ठीक है, फिर भी मैनेज्ड है, मगर एलडीएल ज़्यादा है तो वो ख़राब है। total cholesterol अगर ज़्यादा है वो भी ख़राब है, ठीक है। तो आप कैसे परफॉर्म किया जाता है एचडीएल को? सिंपल ब्लड एनालिसिस है। एचडीएल क्यों परफॉर्म किया जाता है? क्योंकि वही कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ की जांच करने के लिए सिंपल ब्लड लिया जाता है, उसी से एचडीएल एलडीएल सब कुछ पता चलता है। normal range क्या होता है? 40 से 60 मिलीग्राम पर डेसीलीटर फॉर मेन, पुरुषों के लिए 40 to 60 milligram per decilitre and 50 to 60 milligram per decilitre for women, महिलाओं के लिए 50 से 60 मिलीग्राम पर डेसीलीटर होता है यहाँ पर। और एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पे देखो लो HDL cholesterol खराब माना जाता है। अगर हाई होता है HDL cholesterol तो अच्छी बात है, मगर अगर HDL cholesterol ब्लड में कम हो जाए तो रिस्क ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज बढ़ जाता है। मतलब एलडीएल ज़्यादा होना, एचडीएल कम होने से ही आपके शरीर में कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और इसके बाद बात करते हैं फोर्थ कंपोनेंट की, जो है triglycerides. ट्राइग्लिसराइड कौन सी चीज़ है, किस काम आता है? ट्राइग्लिसराइड की बात करें तो ये भी फैट होता है, एक प्रकार के फैट है, टाइप ऑफ फैट जो ब्लड में पाए जाते हैं। तो नॉर्मली बहुत कम होना चाहिए ब्लड में, ज़रूरत से ज़्यादा है तो प्रॉब्लम होगा। क्यों चेक किया जाता है? वही बात, ज़्यादा मात्रा में ट्राइग्लिसराइड ब्लड में है तो ऑटोमेटिकली हार्ट डिजीज़ होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, अलग अलग प्रकार के हार्ट डिजीज़ होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। कैसे ये टेस्ट किया जाता है? सिंपल सी, आपके हाथ से ब्लड लिया जाता है, फिर उसको एनालिसिस किया जाता है। इसके बाद बात करें normal range की, तो इसका normal range 150 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से नीचे होना चाहिए। और एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में ट्राइग्लिसराइड हो, हाई ट्राइग्लिसराइड हो, तो उससे कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ की जो रिस्क है वो बढ़ जाता है। इसके बाद बात करते हैं फोर्थ टाइप ऑफ पैरामीटर, जो कि ट्राइग्लिसराइड एंड एचडीएल का ratio, TC versus HDL, TC over HDL ratio. क्या चीज़ है ये?
देखो यहाँ पर the ratio of total cholesterol, not triglyceride, total cholesterol to HDL. Total जो कोलेस्ट्रॉल ब्लड में कितना कोलेस्ट्रॉल है और कितना एचडीएल है उसका रेशियो। देखो अगर एचडीएल ज़्यादा है तो ये वैल्यू जो है रेशियो का कम हो जाएगा, और कम वैल्यू मतलब हमारे सेहत के लिए अच्छा, और अगर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है एचडीएल कम है तो वैल्यू बढ़ जाएगा, तो वो सेहत के लिए खराब। ठीक है, ये बात है। आ, क्यों ये परफॉर्म किया जाता है? To assess the balance between good and bad cholesterol. शरीर के अंदर अच्छा कोलेस्ट्रॉल और बुरा कोलेस्ट्रॉल का जो रेशियो है वही ये चीज़ है, क्योंकि टोटल कोलेस्ट्रॉल है वो ख़राब और एचडीएल जो है वो अच्छा, तो उसका रेशियो से हमें पता चलता है कि बॉडी में वैल्यू अगर कम है तो बॉडी में अच्छा कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है, और वैल्यू अगर ज़्यादा है तो अच्छा कोलेस्ट्रॉल कम है। ठीक है, ऐसे ही ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। कैसे ये टेस्ट किया जाता है, वही बात है, ब्लड टेस्ट से पता चल जाएगा, फिर इसको डिवाइड कर दिया जाएगा इक्वेशन से, तो हमें पता चल जाएगा। नॉर्मल जो रेंज है वो फाइव के नीचे होना चाहिए। हालांकि एचडीएल चाहिए शरीर में ज़्यादा, मगर फिर भी टोटल कोलेस्ट्रॉल तो एचडीएल से ज़्यादा ही होंगे ना, तो वहाँ पे रेशियो पाँच तक ठीक है, पाँच वैल्यू तक ठीक है, मगर पाँच से अगर कम वैल्यू है तो वो भी बहुत ही अच्छी बात है, मगर पाँच से अगर ज़्यादा वैल्यू है तो ख़राब है। एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर ज़्यादा, high TC by HDL ratio, high total cholesterol by HDL ratio. क्यों? ये तब बढ़ता है जब कार्डियोवास्कुलर डिजीज होने के चांसेस भी हमें बढ़ जाता है। उसके साथ बात करते हैं LDL by HDL, LDL to HDL ratio, low density lipoprotein के साथ हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन का रेशियो। क्या चीज़ है ये? देखो, the ratio of LDL cholesterol to HDL cholesterol, ये चीज़ हम चेक करते हैं। तो एलडीएल खराब कोलेस्ट्रॉल, एचडीएल अच्छा कोलेस्ट्रॉल। क्यों परफॉर्म किया जाता है? एक ही बात, the balance between bad and good cholesterol, ये देखने के लिए ये टेस्ट फिर से किया जाता है। तो यहाँ पे सिंपल सी ब्लड टेस्ट जिससे एलडीएल भी मिल जाता है, एचडीएल भी मिल जाता है डायरेक्टली, फिर उसको हम एलडीएल को डिवाइड कर देते हैं एचडीएल की वैल्यू से और हमें वैल्यू मिल जाता है। normal range less than 3.5 होना चाहिए, तीन पॉइंट तीन दशमलव पाँच या उससे कम होना चाहिए, और उससे अगर ज़्यादा होता है वही एबनॉर्मल वैल्यू कहलाता है। जहाँ पे हाई एलडीएल हो, लो एचडीएल हो, गलत है। सेहत के लिए अच्छा है हाई एचडीएल लो एलडीएल, याद रखना हमेशा ये चीज़ याद रखना। फिर आखिरी जो पैरामीटर है यहाँ पर वो VLDL cholesterol, very low density lipoprotein, very low density lipoprotein, okay. VLDL का फुल फॉर्म यह है very low density lipoprotein cholesterol. सबसे खतरनाक तरीके का कोलेस्ट्रॉल कोई होता है तो वीएलडीएल टाइप का ही है। ये क्या करता है, to check the VLDL cholesterol which carries the triglyceride through the blood stream. Blood में जो ट्राइग्लिसराइड होता है उसको VLDL very low density lipoprotein carry करता है, ट्रांसपोर्ट करता है ब्लड के अंदर, राइट। तो ट्राइग्लिसराइड शरीर में किसी के ज़्यादा है तो वीएलडीएल होना चाहिए उसको ट्रांसफ़र करने के लिए। तो हमें क्या करना चाहिए, वही बॉडी से ब्लड लेना है और उसको कैलकुलेट, ये कैलकुलेट किया जाता है dividing triglyceride value obtain from the blood test by five. जितना भी आपके शरीर में ट्राइग्लिसराइड मिलता है उसको हम डिवाइड कर देते हैं पाँच से, तो हमें वी मिल जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली उतना ही वीएलडीएल अमाउंट शरीर में मौजूद होता है। Normal range 5 to 40 milligram per decilitre होता है, 5 से 40 milligram per decilitre. Abnormal value indicator की बात करें तो हाई वीएलडीएल कोलेस्ट्रॉल, क्योंकि सबसे खतरनाक है हाई वीएलडीएल। जितना ज़्यादा ट्राइग्लिसराइड होगा ब्लड में उतना ही वीएलडीएल ज़्यादा होगा, और वीएलडीएल ट्राइग्लिसराइड को कैरी करेगा, ट्रांसपोर्ट करेगा ब्लड में। और अगर वीएलडीएल का मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो उससे 100% इंडिकेशन मिलता है कि बंदे में कोई ना कोई कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ होगा, पेशेंट में कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ होने की चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे, जिससे कि blood clot, I mean blood vessel के अंदर क्लॉट होना, प्लाक फॉर्म होने से लेकर अलग-अलग प्रॉब्लम, और उस पेशेंट में खास करके अगर बीपी ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो तो नसें फट सकता है, उसके कारण स्ट्रोक हो सकता है, हार्ट फेलियर हो सकता है, अलग-अलग बीमारी आ सकता है। तो ये सारे लिपिड ब्लड टेस्ट और lipid profile ब्लड टेस्ट या फिर लिपिड प्रोफाइल पैनल और लिपिड पैनल ब्लड टेस्ट के नाम से भी जाने जाते हैं। Total cholesterol, TC, low density lipoprotein LDL, high density lipoprotein HDL, triglycerides, TC by HDL ratio, LDL by HDL ratio, VLDL cholesterol ratio. तो वीएलडीएल कोलेस्ट्रॉल, ये सारे के सारे चीज़ें यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम total cholesterol, LDL, HDL और ट्राइग्लिसराइड को डायरेक्टली मेजर करते हैं ब्लड टेस्ट से, और TC by HDL, LDL by HDL ratio और वीएलडीएल कोलेस्ट्रॉल को हम कैलकुलेट कर लेते हैं उसी डेटा से, राइट। तो ये होता है लिपिड प्रोफाइल टेस्ट। अगर आप में कहीं भी कार्डियोवास्कुलर डिजीज होने के चांसेस हैं तो आपको ये सारे टेस्ट में से टेस्ट करना चाहिए, टोटल लिपिड पैनल टेस्ट करना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.